नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। हम बात कर रहे थे राजस्थानी साहित्य और साहित्यकार के संदर्भ में, ठीक है। हाँ, तीन भागों में हमने जो बांटा उसको हम देख रहे थे। सीताराम लालस द्वारा तीन भागों में बांटा गया है समय के अनुसार, प्राचीन, मध्य और आधुनिक काल में। हमने प्राचीन काल के साहित्य और साहित्यकार की बात कर ली थी। अब देखते हैं मध्यकाल में, मध्यकाल के संदर्भ में बात करें। मध्यकाल को साहित्य और साहित्यकारों का काल भी कहा जाता है। मध्यकाल जो है इसको साहित्य और साहित्यकारों का काल भी कहा जाता है और पंद्रहवीं से उन्नीसवीं सदी के मध्य का काल जो है ये मध्यकाल कहा जाता है। साहित्य और साहित्यकार देखते हैं मध्यकाल के दौरान। बिट्टू सुजा, कौन सा सुजा? बिट्टू सुजा, बिट्टू सुजा, बिट्टू सुजा, ये इनके बारे में बात करते हैं। बीकानेर के शासक राव जैतसी के दरबारी कवि थे। बिट्टू सुजा तो जो थे बीकानेर के शासक थे राव जैतसी, इनके ये दरबारी कवि थे, ठीक है। बिट्टू सुजा द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ राव जैतसी रो छंद है। कौन सा है? राव जैतसी रो छंद है। ये जैतसी के दरबारी कवि थे। राव जैतसी रो छंद इनका जो है ग्रंथ है। ये ग्रंथ पिंगल भाषा में है। कौन सी भाषा में है? पिंगल भाषा में है, ठीक है। इसमें राव बीका, लूणकरण और राव जैतसी के बारे में वर्णन मिलता है। बीका, लूणकरण और राव जैतसी के बारे में इसमें जानकारी मिलती है। इस ग्रंथ में बीठू सुजा ने लूणकरण को जो है कलयुग का कर्ण कहा। कलयुग का कर्ण लूणकरण, कलयुग का कर्ण लूणकरण किसने कहा? बीठू सुजा ने कहा। इस ग्रंथ में राव जैतसी के प्रमुख सैन्य अभियानों की जानकारी भी इसमें मिलती है। इसमें पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में जो है कामरान और राव जैतसी के मध्य हुए युद्ध का वर्णन, पंद्रह सौ चौंतीस में कामरान और राव जैतसी के मध्य हुआ युद्ध का वर्णन तथा राव जैतसी की विजय का उल्लेख भी जो है इसमें मिलता है बिट्टू सुजा द्वारा रचित ग्रंथों में, ठीक है। अब बात करते हैं मूणोत नैणसी। कौन सा नैणसी? मूणोत नैणसी। ये जोधपुर के जैन परिवार से संबंध रखते हैं। मूणोत नैणसी जो है ये जोधपुर के जैन परिवार से संबंध रखते हैं। ये जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के दरबारी कवि थे। जसवंत सिंह प्रथम के दरबारी कवि थे ये। देवी मुंशी प्रसाद ने इन्हें राजपूताने का अबुल फजल कहा है। किसका? राजपूताने का अबुल फजल किसने कहा? प्रसाद ने कहा। किन को कहा? तो मूणोत नैणसी को कहा था। इनके ग्रंथ को देखें, मूणो मूणोत नैणसी की ख्यात, मूणोत नैणसी री ख्यात, मारवाड़ री परगना री विगत, इसे राजस्थान का गजेटियर भी कहा जाता है। मारवाड़ री परगना री विगत, राजस्थान का गजेटियर भी इसको कहा जाता है। मूणोत नैणसी महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के साथ जो दक्षिण भारत गए। मूणोत नैणसी जी जो है जसवंत सिंह जी के साथ कहाँ गए? दक्षिण भारत गए, जहाँ जसवंत सिंह प्रथम व मूणोत नैणसी के मध्य विवाद हो गया था। गए साथ साथ यहाँ से मध्य इनके मध्य विवाद हो गया। महारा महाराजा ने नैणसी को बंदी बना लिया। महाराजा ने बंदी बना लिया नैणसी को। नैणसी वो उसके भाई सुंदर जी ने आत्मग्लानि ग्लानि के कारण, आत्मग्लानि गिल्टी फील हुई उनको, ठीक है। इसी के कारण जो है इन्होंने आत्महत्या कर ली दोनों भाइयों ने जो है ना, नैणसी वो उसके उनके भाई थे सुंदर जी, दोनों ने क्या कर ली? आत्महत्या कर ली। गए थे जसवंत सिंह जी के साथ दक्षिण भारत। बात हो गई छोटी मोटी।
और क्या कर ली इन्होंने, आत्महत्या कर ली दोनों भाइयों ने। अबुल फजल देखते हैं, अबुल फजल कौन से फजल हैं? अबू फजल नागौर के शेख मुबारक खान के पुत्र थे। नागौर के शेख मुबारक खान के ये पुत्र थे। इनके भाई फैजी तथा ये वो स्वयं अकबर के दरबारी नवरत्नों में से नवरत्नों में शामिल थे। इनके भाई थे फैजी और फैजी देखिएगा, इनके भाई थे फैजी और वो स्वयं भी क्या थे, दरबारी नवरत्नों में क्या थे, शामिल थे अबुल फजल साहब। अबुल फजल जहांगीर के साथ दक्षिण भारत गए थे। अब ये जहांगीर के साथ दक्षिण भारत गए हैं, ठीक है ना। जसवंत सिंह जी के साथ तो नैण सिंह जी गए थे, ठीक है। कौन गए थे, कौन से नैण सिंह जी गए थे। और यहाँ अब जो अबुल फजल जी किसके साथ गए थे, जहांगीर के साथ दक्षिण भारत गए और जहांगीर के साथ विवाद हो गया। लो जी, दक्षिण भारत जो भी गए उसके साथ विवाद हो गया है, ठीक है, तो विवाद हो गया। तथा जहांगीर के कहने पर बुंदेलखंड के शासक वीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की क्या कर दी, हत्या कर दी, हत्या करवा दी। यहाँ तो बुंदेलखंड के वीर शासक शासक हुए वीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की क्या कर दी, हत्या करवा दी साहब, हत्या कर दी वीर सिंह बुंदेला ने। किसके कहने पर, जहांगीर के कहने पर। इनके द्वारा रचनित ग्रंथ हैं। अब मोहम्मद नैणसी ने जो है, अब सॉरी अबुल फजल ने जो है ग्रंथ लिखे। अकबरनामा ये फारसी में लिखा, इसमें इक्कीस अध्याय है। कितने हैं, इक्कीस अध्याय हैं। पहला अध्याय आईने अकबरी है। पहला अध्याय कौन सा है, आईने अकबरी है। तुजुक बाबरी सेकंड तुर्की भाषा में, तुजुक बाबरी ये तुर्की भाषा में, बाद में इसका जो ये तुजुक बाबरी फारसी तुर्की भाषा में था, इसका फारसी में अनुवाद किया इन्होंने। क्या किया, अनुवाद किया। कवि दुर्सा आड़ा, इसको देखते हैं। कवि दुर्सा आड़ा, कवि दुर्सा आड़ा अकबर के दरबारी कवि थे ये, अकबर के दरबारी कवि थे, किंतु बाद में अकबर का दरबार छोड़कर सिरोही के शासक सुल्तान देवड़ा के दरबार में चले गए। ये थे तो किसके दरबारी कवि, अकबर के, लेकिन अकबर का इन्होंने दरबार छोड़ दिया और शासक सिरोही के शासक हुए सुल्तान देवड़ा। कौन से देवड़ा, सुल्तान देवड़ा सिरोही के शासक थे, इनके दरबार में ही चले गए। कवि दुर्सा आड़ा ने राजस्थान के उन तीन शासकों के बारे में खूब लिखा जिन्होंने स्वतंत्रता की लड़ाई जो है अकबर से लड़ी थी। तीन के अच्छा लिखा उनके बारे में, राव चंद्रसेन अग्रगामी महाराणा प्रताप का, महाराणा प्रताप और सुल्तान देवड़ा, तीनों के बारे में इन्होंने लिखा जिन्होंने अकबर के विरुद्ध जो है संघर्ष किया। प्रमुख ग्रंथ है इनका दुर्सा आड़ा का, कवि जो है प्रमुख इनके ग्रंथ है विरुद्ध बहतरी, किरतार बावनी, झूलना राव, अमर सिंह, गज सिंह गोत्री। देखो विरुद्ध छतरी, किरतार बावनी, झूलना राव, अमर सिंह, गज सिंह गोत्री, ये जो है तीन इनके प्रमुख ग्रंथ हैं। अगले कवि हैं बांकीदास। कवि बांकीदास कौन से दास हैं? कवि बांकीदास।
कवि बांकीदास के संदर्भ में बात करते हैं। ये मारवाड़ के शासक महाराजा मानसिंह के दरबारी कवि व मित्र थे। मारवाड़ के शासक थे महाराजा मानसिंह, महाराजा महाराजा मानसिंह इनके दरबारी कवि वो क्या थे? मित्र थे। इनके द्वारा रचित ग्रंथ निम्न प्रकार है। कवि बांकीदास ने क्या क्या लिखे, इनके ग्रंथ को देखें तो बांकीदासरी ख्यात, भूरजाल भूषण, नीति मंजरी, कुकवि बतीसी, दातार बावणी, मान मानज सो मंडन। कवि बांकीदास मारवाड़ के शासक हुए, महाराजा मानसिंह के दरबारी कवि भी थे और अच्छे मित्र भी थे। बांकीदास श्री ख्यात इनकी रचना भूरजाल भूषण, नीत मंजरी, कुकवि बत्तीसी, दातार बावनी, मानज सोम मंडन, ये कवि बांकीदास की रचनाएं हैं। ये राजस्थान के प्रथम कवि थे जिन्होंने सर्वप्रथम अंग्रेजों के विरुद्ध चेतावनी के गीत लिखे थे। चेतावनी के गीत लिखने वाले अंग्रेजों के खिलाफ सबसे पहले कवि हुए ये राजस्थान के। पृथ्वीराज राठौड़ की बात करते हैं। पृथ्वीराज राठौड़, डॉक्टर एल पी टेसिटोरी ने पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का हेरोस कहा है। पृथ्वीराज राठौड़ को एल पी टेसिटोरी ने जो है पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का हेरोस कहा। ये बीकानेर शासक राव कल्याणमल के पुत्र तथा महाराजा राय सिंह के भाई थे। बीकानेर शासक राव कल्याणमल तथा महाराजा राय सिंह के क्या थे? ये भाई थे। राव कल्याणमल के तो क्या थे? पुत्र थे। राय सिंह के क्या थे? भाई थे। ठीक है, पृथ्वीराज राठौड़ 1570 ईस्वी में पृथ्वीराज राठौड़ अकबर की सेवा में आगरा चले गए। पृथ्वीराज राठौड़ 1570 में अकबर की सेवा में कहाँ चले गए? आगरा चले गए। ये अकबर के ये अकबर के क्या बन गए? दरबारी कवि बन गए। 1570 में आगरा चले गए और अकबर के दरबारी कवि बन गए। अब इनके प्रमुख ग्रंथ है वेली कृष्ण रुक्मणी री। वेली कृष्ण रुक्मणी री, इस ग्रंथ में 4002 हैं। कितने हैं? 4002 हैं। इस ग्रंथ की रचना गागरोन दुर्ग में की गई। कहाँ पर की गई? गागरोन दुर्ग में की गई। ठीक है, इस ग्रंथ में श्री कृष्ण एवं रुक्मणी के विवाह का वर्णन है। श्री कृष्ण और रुक्मणी के विवाह का वर्णन किस में है? वेली कृष्ण रुक्मणी री। कितने दो है? 4000। किसने लिखी? पृथ्वीराज राठौड़ ने। कहाँ लिखी? गागरोन दुर्ग में लिखी। दूसरा आड़ा ने इस ग्रंथ को पांचवा वेद कहा। दूसरा आड़ा ने जो है इसको क्या कहा? पांचवा वेद का, उन्नीसवां पुराण का, एक सौ नौवां उपनिषद का। दूसरा आड़ा ने क्या क्या कहा? वेली कृष्ण रुक्मणी को इसको पांचवा वेद बोल दिया। नौ उन्नीसवा पुराण, पुराण कितने? अठारह, उन्नीसवा पुराण बोल दिया। उपनिषद कितने? एक सौ आठ है, एक सौ नौवां उपनिषद इसको बोल दिया। ठीक है, वेद कितने हैं? चार। यानी कि इतना एक एक, एक बढ़ा दिया कि ये पांचवा वेद कहा जा सकता है, उन्नीस सौ पुराण कहा जा सकता है, एक सौ नौवां उपनिषद कहा जा सकता है। ये दूसरा आड़ा ने कौन सा ग्रंथ को कहा? वेली कृष्ण रुक्मणी को। किसने लिखी? पृथ्वीराज राठौड़ ने लिखी। कहाँ लिखी? गागरोन दुर्ग में लिखी। ठीक है, और भी रचनाएं हैं इनकी, देखते हैं। दसम भागवतरा दूहा, गंगा लहरी, कलाल जी राय मलोत्री कुंडलिया, कल्ला जी कल्लाजी राय मलोत्री कुंडलिया, दशरथ रावत। ये जो ये रचनाएं किसकी है? अरे भाई रचनाएं किसकी है? पृथ्वीराज राठौड़ की। अकबर ने पृथ्वीराज राठौड़ को गागरोन का दुर्ग जागीर में दे दिया था। अकबर ने जो है पृथ्वीराज राठौड़ को जो है गागरोन का दुर्ग क्या किसमें जागीर में दे दिया, जागीर के रूप में। कन्हैयालाल सेठिया ने पृथ्वीराज राठौड़ और महाराणा प्रताप के मध्य संवाद पर पीथल पाथल नामक कविताएं लिखी। पीथल पाथल पृथ्वीराज राठौड़ यही थे। पृथ्वीराज राठौड़ पीथल पाथल नामक कविताएं लिखी जिसमें पाथल जो है महाराणा प्रताप को कहा गया और पीथल जो है पृथ्वीराज राठौड़ को संबोधित किया गया। महाराणा कुंभा ने जो है संगीत शास्त्र पर चार ग्रंथ लिखे, संगीत राज, संगीत मीमांसा, सूट प्रबंध, संगीत रत्नाकर। संगीत पर लिखे महाराणा कुंभा ने चार, कौन से? संगीत राज, संगीत मीमांसा, सूट प्रबंध, संगीत रत्नाकर। संगीत राज, संगीत मीमांसा, सूट प्रबंध, संगीत रत्नाकर, संगीत शास्त्र पर चार ग्रंथ महाराणा कुंभा द्वारा लिखे गए। अगले हैं सवाई प्रताप सिंह। कौन से सिंह हैं? सवाई जयपुर के शासक थे तथा भगवान श्री कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे। सवाई प्रताप सिंह जयपुर के शासक थे तथा भगवान श्री कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे। ये ब्रजनिधि नाम से कविताएं लिखते थे। कौन से निधि से? ब्रजनिधि नाम से ये कविताएं लिखते थे सवाई प्रताप सिंह। ठीक है, सवाई प्रताप सिंह की सभी कविताओं का जो संग्रह है वो ब्रजनिधि ग्रंथावली में संग्रहित है। कौन सी ग्रंथावली इनकी? ब्रजनिधि ग्रंथावली इसमें संग्रहित है। अगले हैं महाराजा सावंत सिंह। महाराजा सावंत सिंह ये किशनगढ़ के शासक थे। कहाँ के शासक थे? किशनगढ़ के शासक थे तथा भगवान श्री कृष्ण जो थे भगवान कृष्ण के भक्त थे ये। इन्होंने अपने राजपाट का त्याग करके अपने राजपाट का त्याग करके संन्यास ले लिया और वृंदावन चले गए और अपना नाम क्या रख लिया? नागरीदास रख लिया। क्या रख लिया? नागरीदास रख लिया। वृंदावन चले गए। महाराजा महाराणा सावंत सिंह ने नागर समुच्चय के नाम से कविताएं लिखी। कौन से समुच्चय से लिखी? नागर समुच्चय से जो कविताएं लिखी इन्होंने। अगले हैं महाराव बुद्ध सिंह। महाराव बुद्ध सिंह अगले कौन से सिंह हैं? महाराव बुद्ध सिंह की बात करते हैं। ये बूंदी के शासक थे। बुद्ध बूंदी के शासक थे। उन्होंने कृष्ण भक्ति पर नए तरंग नामक ग्रंथ की रचना की। कृष्ण भक्ति पर लिखा नए तरंग। ठीक है, महाराजा जसवंत सिंह प्रथम, महाराजा जसवंत सिंह प्रथम की बात करते हैं। महाराजा जसवंत सिंह प्रथम ये मारवाड़ के शासक थे। कहाँ के शासक थे? मारवाड़ के शासक थे। इन्होंने रीति और अलंकार से युक्त भाषा भूषण नामक ग्रंथ की रचना की। रीति और अलंकार से युक्त भाषा भूषण नामक ग्रंथ की रचना की। किसकी की? भाषा भूषण। अब इनकी रचनाएं और भी हैं, देखें। आनंद विलास, सिद्धांत बोध, अनुभव प्रकाश, चंद्र प्रबोध, नायिका भेद। आनंद विलास, सिद्धांत बोध, अनुभव प्रकाश, चंद्रबोध, नायिका भेद। आनंद विलास, सिद्धांत बोध, अनुभव प्रकाश, चंद्र प्रबोध, नायिका भेद। ठीक है, ये इनकी है महाराज जसवंत सिंह की अन्य रचनाएं हैं। ये हो गई मध्यकाल के जो साहित्यकार हुए राजस्थान के संदर्भ में उनकी बात कर ली। अब है आधुनिक काल की, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।